क्लास फोर सब्जेक्ट आपका English one. English one में हम जो पढ़ रहे थे वो था lesson number third Hen and the Fox. तो हम ये स्टोरी पढ़ रहे थे हेन एंड the fox. एक चालाक लोमड़ी की स्टोरी थी ये, और इसमें एक हेन था। तो लोमड़ी किस तरीके से हेन को खाने का प्लान करता है कि मैं उसे आज उसका डिनर करूँगा, तो उसी की स्टोरी हम पढ़ रहे थे। अभी हमने कंप्लीट नहीं की थी। तो आप भी अपनी बुक अपने पास रखिए, कॉपी बुक पेंसिल अपने साथ हमेशा रखा करिए। अब आप चलिए पेज नंबर ट्वेंटी नाइन पे, ट्वेंटी एट हमने पढ़ लिया है, अब हम पढ़ेंगे ट्वेंटी नाइन। तो अब देखिए ध्यान से, यहाँ से हमने पढ़ना है इसको। The fox reached home happily. He shouted, Mother, mother. The fox reached home happily. जो फॉक्स था वो बड़ी खुशी खुशी घर पहुँचा और उसने ज़ोर ज़ोर से बोला, मम्मी मम्मी, माँ माँ, I have come with the hen. देखो मैं हेन के साथ आ गया हूँ, मैं अपने साथ हेन को लेकर आया हूँ। Is the water boiling? क्या पानी उबल गया? Let us cook the hen quickly. तो उसने बोला कि क्या मम्मी, मदर, क्या पानी बॉयल हो चुका है? Let us cook, चलिए हम इस हेन को क्या करते हैं, फटाफट बनाते हैं और क्या करेंगे इसका, क्विकली फॉर डिनर, डिनर के लिए तैयार करते हैं। I am very hungry, मैं बहुत भूखा हूँ। Yes the water is boiling, answered his mother. Mother ने जवाब दिया कि हाँ बेटा, पानी गर्म हो चुका है, उबल चुका है। Quickly the fox untied quickly the fox untied the mouth of his sack. उसने क्या किया, लोमड़ी को इतनी भूख लगी थी, उसने फटाफट अपना जो कंधे पे एक बोरा लटका हुआ था उसका अनटाइड मतलब उसका जो मुंह था, थैले का जो मुंह बंद करा हुआ था, उसको खोला। And emptied it into the water. और उसने क्या कर दिया, उसको उस थैले का मुंह खोल के उसको पानी में खाली कर दिया। The big stone fell into the water. तो क्या हुआ, जैसे ही उसने थैले का मुंह पानी के बर्तन पे किया तो उसमें से एक बड़ा सा पत्थर कहाँ जाके गिरा, पानी में गिरा। A large quantity of hot water splashed out of the pot. जैसे ही उसने वो बोरा खाली किया तो बोरे में से एक बहुत बड़ा पत्थर पानी में गिरा, पानी के बर्तन पे गिरा तो बहुत सारा स्प्लैश होता है गिरना, तो बहुत सारा पानी जो था पॉट से नीचे गिरा। And fell on both of them, तो उन दोनों पे वो पानी गिर गया, फॉक्स पे भी और मदर पे भी। The two foxes die died instantly. जैसे ही वो उबलता हुआ पानी माँ और बेटे पे गिरा, फॉक्स पे गिरा, वैसे ही वो दोनों के दोनों क्या हो गए, डेड डेड हो गए, डाइड हो गए, मर गए। All the animals of the forest continue to live peacefully thereafter. और उसके बाद जब वो दोनों के दोनों की डेथ हो गई, दोनों गर्म पानी गिरने से मर गए, तो उसके बाद से जितने भी जंगल में जानवर थे वो सारे के सारे एनिमल्स अब कैसे रहने लग गए, पीसफुली, शांति से रहने लग गए, क्योंकि उस फॉक्स ने क्या कर रखा था, सबको परेशान करा हुआ था। They were grateful to Penny. अब वो सारे के सारे जानवर क्या हुए, पैनी के लिए बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हुए, उन्होंने उसको बहुत ज़्यादा थैंकफुल, ग्रेटफुल, उसके लिए उन्होंने बहुत ज़्यादा Thank किया उस पैनी की वजह से ही, क्योंकि क्या हुआ था, फॉक्स की डेथ हुई थी। तो ये लेसन जो है आपका कंप्लीट हो चुका है। आप एक बार इस लेसन को फिर से रिवाइज कर लीजिएगा ताकि आपको ढंग से ये लर्न हो जाए। इसमें अब आप आगे बढ़ेंगे, जो कि है अब आपका क्वेश्चन आंसर। तो देख लीजिए, पहला क्वेश्चन है इसमें, What did Penny do in the morning? Morning में क्या करती थी पैनी? पैनी क्या करती थी मॉर्निंग में? पैनी क्या करती थी? आपने जैसे लेसन पढ़ा है तो पैनी का क्या काम होता था सुबह? तो आपको मैं अब ये बताऊंगी कॉपी पे, आप इसे कॉपी पे देख लीजिएगा। तो देख लीजिए, आप कॉपी में भी देख लीजिए इसको। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, What did Penny do early in the morning? Early in the morning Penny क्या करती थी? तो Penny go out to hunt for worms in the forest early in the morning. तो पैनी का क्या काम होता था early in the morning? Penny सुबह उठ के कहाँ जाती थी? पैनी उठ के जाती थी फॉरेस्ट में, ताकि उसे खाने के लिए क्या मिल सके? वॉर्म्स मिल सके, छोटे छोटे कीड़े मिल सके। टू देख लीजिए, Why did the fox catch the first animal he came across? Fox catch the first animal he came across, why? क्यों फॉक्स पहला उस जानवर को पकड़ता था जो भी उसके सामने आता था? तो देख लीजिए, The fox catch the first animal he came across and bring it home to eat. क्यों पकड़ता था वो पहले ही जानवर को जो भी उसके सामने आता था सबसे पहले वो उसे अपने घर ले जाना ले जाता था। क्यों? खाने के लिए, होम टू ईट, अपने घर में ले जाके उसे खाता था। Question number 3, What was the rule that animals of the forest followed? क्या रूल था जो जंगल के जानवरों ने सबके लिए अपने लिए बनाया था? तो क्या रूल था देखिए, The rule was that they were not allowed to hunt animals of their own colony even on being hungry. तो जंगल के जानवरों ने क्या नियम बनाया था? जंगल के जानवरों ने नियम ये बनाया था कि चाहे वो कितने भी भूखे क्यों ना हो, वो अपने साथ के जानवरों का शिकार नहीं करेंगे। नेक्स्ट देखिए question number 4, Why was it become difficult to find prey for hunt? ये डिफ़िकल्ट क्यों हो गया था बताइए? ये डिफ़िकल्ट क्यों हो गया था शिकारियों के लिए जानवर ढूंढना? क्यों? The cutting down of trees, क्योंकि जंगल में क्या होने लग गया था? पेड़ कटने लग गए थे। The animals started disappearing, और अब जानवर क्या होने लग गए थे?
जानवर डिसअपियर होने लग गए थे। डिसअपियर मतलब गायब होने लग गए थे। स्टार्टेड डिसअपियरिंग जैसे ही लोगों ने जंगल काटना शुरू किया, वैसे ही जो जानवर थे वो डिसअपियर होने लग गए जंगल से, क्योंकि जब वो जंगल कटने लगे तो उनका घर छिनने लग गया, क्योंकि जंगल में तो जानवर रहते हैं, जब पेड़ कट जाएँगे तो वो वहाँ नहीं रह सकते। इसलिए धीरे धीरे वो जानवर क्या होने लग गए, डिसअपियर होने लग गए। And it was becoming difficult to find prey for hunt. तो इसीलिए क्या टफ हो गया था, इसलिए ये मुश्किल हो गया था कि कोई भी शिकारी को शिकार करना अब मुश्किल हो गया था। तो ये आपके अभी मैं सिर्फ फोर क्वेश्चन करवा रही हूँ। इसके नेक्स्ट जो फाइव सिक्स सेवन एट है वो हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक लेकिन आपका काम ये है कि आपने अपना जो भी अभी तक पढ़ाया है इस लेसन में, आप एक बार उसको रिवाइज ज़रूर करेंगे और इन क्वेश्चन आंसर को आप साथ ही साथ लर्न भी करेंगे, क्योंकि इनमें से आपके फर्स्ट यूनिट टेस्ट में भी आएंगे। तो अभी आप फ़िलहाल इतना लर्न करिएगा, उसके बाद हम इसमें फिर आगे बढ़ेंगे, ठीक है ना। तो आप इसको लर्न करते रहिएगा। करने के बाद।